Uttar Pradesh के अंदर यार सबसे ज्यादा जो प्रॉब्लम है राउंड वन की काउंसलिंग के बाद देखने को मिली हुई है, एक्स्ट्रा फीस की, एक्स्ट्रा सिक्योरिटी अमाउंट की, बॉन्ड कंडीशन की, मिसलेनियस चार्जेस की बहुत ढेर सारी प्रॉब्लम समस्याएं हैं। कुछ कॉलेज क्या चार्ज कर रहे हैं, 1 लाख रुपए सिक्योरिटी, 2 लाख रुपए, कुछ 3 लाख रुपए भी कर ले रहे हैं। कुछ फर्स्ट ईयर में सोच रहे हैं कि पहली बार बच्चा आ रहा है कि यार कुछ चढ़ावा हमको बनता है, कम से कम 5-7 लाख रुपए की एक लंबा सा एक बिलिंग बना देंगे, एक लंबा कोटेशन बनाएंगे। कुछ लोग 15 लाख रुपए, 20 लाख रुपए के पैकेज भी सेल कर रहे हैं Uttar Pradesh के कॉलेज के अंदर। मतलब कुछ कॉलेजेस ऐसे हैं जो पैकेज बना रखे हैं, जिन्होंने जो ऑफिशियल फीस है उसको फॉलो नहीं करते हैं। फीस कितनी है, अगर 2 लाख रुपए फीस है तो 2.5 चार्ज कर रहे हैं, अगर 2.5 है तो 3 चार्ज कर रहे हैं। हॉस्टल कंपलसरी कर दे रहे हैं तो 3.5 लाख रुपए हो गया। अगर 2.5 लाख रुपए फीस है तो एक हॉस्टल का हो गया, 3.5 हो गया। उसके बाद में 1 लाख रुपए सिक्योरिटी हो गया, 4.5 हो गया। उसके बाद में एग्जाम फीस कितनी होती है, मतलब गुरु गोरक्षनाथ की 7,500 रुपए के आसपास, बट कितना चार्ज करते हैं, 30,000, 35,000, वो उनको अलग से चाहिए। उसके बाद में 5,000, 10,000 रुपए के उनको किट चाहिए, welcome kit, और कोई ये तो कुछ नहीं, मतलब फिर 4,000 रुपए का उनको चाहिए होगा कि ड्रेसेस वगैरह का चार्ज है ना। तो इस तरह से बहुत सारा एक लंबा सा कोटेशन बना के 5-7 लाख रुपए के बीच में वेरी कर जाता है। इन चीजों को स्टॉप करने के लिए मुझे ऐसा लगता है कि थोड़ा सा गवर्नमेंट को आगे आना चाहिए, because counselling के सिस्टम में ही लो फॉल है। Because अगर इस पे गवर्नमेंट गाइडलाइन नहीं बनाएगी तो कॉलेज फॉलो नहीं करेंगे। कॉलेज की भी प्रॉब्लम्स है, रिस्ट्रिक्शंस है कि उनकी सीट्स खाली रह जाती है, बच्चे अपग्रेड कर लेते हैं। तो एक कुछ ऐसा सिस्टम उनको डेवलप करना चाहिए जिससे कॉलेज और स्टूडेंट दोनों का लॉस नहीं हो। Counselling board as an third party इसीलिए होता है। अब अगर आप यहाँ पर देखोगे तो मैंने बताया सिक्योरिटी अमाउंट की दिक्कत, 1 लाख रुपए, 2 लाख रुपए, जीएस हापुड़ पे बताया था मैंने। और ये जो फीस है ये महावीर मेरठ की थी, है ना। फीस के स्कैम चल ही रहा है, रूल क्या चेंज होने चाहिए वो मैं बता देता हूँ। अभी मैं बोलूंगा इसमें दो चीजों पे आप कंपेरिजन करो। तो इनको इन्होंने क्या किया, वेबसाइट पूरी जो बनाई as it is UP NEET की जो एमबीबीएस की काउंसलिंग होती है वो बनाई हुई है। पूरा सिस्टम भी रूलिंग का वहीं से उठा रखा है, एल्गोरिथम भी सेम है अलॉटमेंट का, और लगभग लगभग कुछ रूल सेम है, बट प्रोसेस सेम उस तरह का नहीं कर पाए हैं। उससे क्या हो रहा है, एक्स्ट्रा फीस की प्रॉब्लम आ रही है, बच्चों का लॉस हो रहा है, कॉलेज का भी लॉस हो रहा है, कॉलेज की सीट्स भी वैकेंट जा रही हैं। अनसिस्टमैटिक और इतनी फिजिकल एक्टिविटी प्रोसेस करा देते हैं कि मैं बता नहीं सकता हूँ। नोडल सेंटर पे भैया रिपोर्ट करके कौन सा इतना तगड़ा वेरिफिकेशन होता है, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है। अगर आपको फिजिकल वेरिफिकेशन कराना था तो आपने अलॉटमेंट के बाद में जैसे एमबीबीएस ने नोडल सेंटर बनाए थे, वैसे आप भी अपने नोडल सेंटर बना के कुछ सिलेक्टिव कॉलेज के यहाँ पर एक्टिविटी करा सकते थे। और जैसे एमबीबीएस की काउंसलिंग में डिमांड ड्राफ्ट किसके नाम पे लिया जाता है, डीजीएमई के नाम पे। अब यहाँ पर क्या है कि बच्चे को अगर अपग्रेड करना है तो पहले कॉलेज में फीस जमा करनी पड़ेगी। अगर कॉलेज को पूरी फीस आयुष काउंसलिंग में नहीं मिली तो वो not reported show कर देता है, उसका 50,000 रुपए क्या वो फॉरफिट हो गया। तो वो सिस्टम को सही से फॉलो नहीं कर पा रहा है। जैसे एमबीबीएस का प्रोसेस क्या है, राउंड 1 किया, अगर वो प्राइवेट कॉलेज में जाएगा तो 2 लाख रुपए सिक्योरिटी जमा करेगा, राइट।
सिक्योरिटी के बाद अलॉटमेंट आएगा, ऑनलाइन डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पर भी होता है, ऑनलाइन उन्होंने यहाँ पे भी रखा हुआ था। अब एमबीबीएस की काउंसलिंग ने क्या किया कि उन्होंने कुछ नोडल सेंटर बना दिए, मतलब गवर्नमेंट कॉलेज 1 2 ऐसे करके केजीएमसी, जीएसवीएम Kanpur, मेरठ में है, आगरा में, जो भी कॉलेज है गवर्नमेंट, हर जगह उन्होंने नोडल सेंटर दे दिए। बच्चे ने अपना नोडल सेंटर सेलेक्ट किया तो उसके सिलेक्टिव नोडल सेंटर से ही उसके डॉक्यूमेंट वेरीफाई होंगे, राइट। अब जब उसके सेम नोडल सेंटर से डॉक्यूमेंट वेरीफाई होंगे, उसको कुछ दिक्कत होगी तो उसको अब नोडल सेंटर जाना होता है, अदरवाइज उसको जाना नहीं होता है। तो यहाँ पर इन्होंने नोडल सेंटर नहीं बनाए। पहले वेरिफिकेशन में भी बहुत सारे बच्चे रिजेक्ट हो गए, कुछ का सिक्योरिटी अमाउंट कट गया, उनका रिफ्लेक्ट नहीं किया। उस पर क्या बोल रहे हैं कि ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है, सर्वर एरर है, आप कॉलेज से 1 लाख रुपए एक पोर्टल का चार्ज करते हो। मतलब अगर किसी कॉलेज को पार्टिसिपेट करना है इस पोर्टल की काउंसलिंग में तो 1 लाख रुपए उसका चार्ज रहता है। कुल मिला के लगभग 80-90 कॉलेज है, तो मतलब एक सी आर का आसपास इनके पास पैसा आ जाता है। वो ये खर्चे इस पे दिखाते हैं। अब मैं बोलूंगा कि जो अलॉटमेंट यहाँ पे आ रही है, अब सेम अलॉटमेंट यहाँ पे आ जा रही है, चलो भैया ठीक है, जो भी रिजेक्ट हुआ वेरीफाई हुआ चल गया। उसके बाद में क्या हुआ, इनको इन्होंने बोला कि अब एमबीबीएस में क्या होता है कि एमबीबीएस में एक नोडल सेंटर अलॉटमेंट लेटर में आता है, तो वो गवर्नमेंट कॉलेज भी हो सकता है, प्राइवेट भी कॉलेज हो सकता है, बट ये कंपलसरी नहीं होता है कि वो अलॉटेड कॉलेज होगा। अगर होगा भी तो उससे कोई दिक्कत नहीं होती। रीजन, क्योंकि जो डीडी बनती है वो डीजीएमई के नाम पे बनती है, तो कॉलेज क्या करेगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करेगा, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट सबमिट करेगा, पूरा बनवा लेगा, पूरी फाइल वगैरह सारी सबमिट हो जाएगी नोडल सेंटर पे, डीडी सबमिट हो जाएगी। फिर बच्चे को अपग्रेड करना है तो अपग्रेड कर सकता है, बिकॉज डीडी किसके नाम पे बनी, डीजीएमई के नाम पे। फॉर एग्जाम्पल मुझे पहले मिला गया था जीएसवीएम, तो मैंने जीएसवीएम ही नोडल सेंटर डाला था, मैंने अपग्रेड किया तो फिर हमको केजीएमसी चल गए। हम केजीएमसी जा सकते हैं क्योंकि डीडी हमारी कॉमन बनी हुई है, फिर यही डीडी सीधे वहां पर ट्रांसफर हो जाती है। बोर्ड डीजीएमई पैसा जिस अलॉटेड कॉलेज में आप जाओगे वहां पर भेज देता है। बट यहां पर ऐसा कोई रोल नहीं है। यहां पर जो पचास हजार रुपए आप जमा करोगे तो आपके डिडक्टेड वाले कॉलेज में वापस आ जाएंगे। यहां समस्या ये है कि आपका क्या होगा, एक कॉमन नोडल सेंटर दे रखा है, बच्चे 3 दिन तक 4 दिन तक रिपोर्ट करेंगे फिजिकली, 2 घंटे 4 घंटे वेबसाइट बंद हो जाएगी और उस पर धूप में खड़े रहेंगे, बैठे रहेंगे, ऐसा फिजिकली वे में चलता रहेगा। मुझे लगता है आज के टाइम पे अगर इतनी चीज़ें डिजिटलाइज हुई हैं, एनआईसी के पास में ऑलरेडी ऐसे पोर्टल्स हैं, वो इतनी बड़ी बड़ी काउंसलिंग कराता है कि मुझे लग रहा है कि ये फिजिकल एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए। अगर आपको करानी है तो आप इसके तरह नोडल सेंटर बनाओ। अगर आपको लग रहा है कुछ बच्चे फ्रॉड करके गलत करके आ सकते हैं, गलत डॉक्यूमेंट्स ला सकते हैं, तो आप जैसे इन्होंने नोडल सेंटर बनाया आप वैसे इनके नोडल सेंटर बनाओ। और आप जो अमाउंट जो बच्चा आप आयुष काउंसलिंग में क्या है, रिपोर्टिंग करेगा, कॉलेज जाएगा, कॉलेज जाएगा तो कॉलेज का पूरा फीस भरे, अब उसको उस कॉलेज में लेना ही नहीं, उसका 2 लाख रुपए का बजट था, कॉलेज मांग रहा है 5 लाख रुपए, पूरा हॉस्टल भी चाहिए, सब कुछ चाहिए, तभी सबमिशन करूंगा, तभी फाइल बनाऊंगा, नहीं तो नॉट रिपोर्टेड कर दूंगा। बच्चा तो फंस गया ना। लेकिन काउंसलिंग का रूलिंग यही होता है कि भाई आपको बचा के रखना होता है बच्चे को। अगर आपको कुछ सिक्योरिटी अमाउंट निर्धारित करना है, कुछ मिसलेनियस चार्जेस करने हैं, हॉस्टल की फीस डिसाइड करनी है, तो आप जैसे एमबीबीएस में काउंसलिंग फीस का पूरा बायोडेटा आता है यार कि इतना सिक्योरिटी रहेगा, इतना ये अमाउंट रहेगा मिसलेनियस, ये फीस स्ट्रक्चर है, उतना ही फीस कॉलेज चार्ज करता है। तो सेम चीज़ आप यहाँ पर भी कर दो ना आयुष में, तो अच्छा हो जाएगा बच्चों के लिए। तो ये वीडियो आज के यहीं तक। मुझे लगता है सिस्टम को थोड़ा सा इंप्रूवमेंट की नीड है, इंप्रूव होना चाहिए, अदरवाइज बहुत सारे बच्चे इस तरह से सिस्टम में फंस जाते हैं। जो अपग्रेड करेंगे उनका कॉलेज फीस वापस नहीं करता है। तो ये बहुत सारी प्रॉब्लम समस्याएं हैं। तो मुझे लगता है कि ये वीडियो आप लोग सारे गवर्नमेंट के पोर्टल को शेयर करोगे तो कुछ में भी हो सकता है कुछ चीज़ों की इंप्रूवमेंट आए। वीडियो आज की यहीं तक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.